गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel SEOLOGY में। मैं हूं विशाल और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि किस तरह से जो मेरे media.net की जो earning है, जो फर्स्ट earning है media.net के थ्रू, ठीक है, वो मुझे कितने दिनों में मिली, कैसे मिली, ठीक है, उसके लिए मुझे कितना एफर्ट्स करना पड़ा, आपको उसके लिए कितना एफर्ट्स करना पड़ेगा, वो मैं सारी चीज़ें आपको step by step with proof दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं सीधा media.net के डैशबोर्ड में चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं media.net का जो डैशबोर्ड है मेरा वो मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये अभी ओपन हो रहा है गाइस, और आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी तक मेरा जो ओवरऑल जो earning है वो one thirty point nine five dollars यहाँ पे शो कर रहा है। और जो मेरी लास्ट जो earning है वो लास्ट थर्टी डेज़ की वो एक सौ ग्यारह डॉलर के अराउंड मेरी ये within thirty months thirty within thirty days ये हुई है, ठीक है। तो हंड्रेड डॉलर अराउंड लगभग होता है गाइज साढ़े सात हज़ार के अराउंड, ठीक है। और ये जो मेरी यहाँ पे जो लास्ट earning है ये है सवा सोलह डॉलर के अराउंड, ठीक है, जो अभी काफ़ी कम हो गई है। मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ रेवेन्यू ट्रेंड्स में, ठीक है। यहाँ पे मैं दिखाऊंगा कि मेरी जो सबसे जो हाईएस्ट earning है वो कितनी रही है अभी तक, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे ये कर्सर यहाँ पे लिया हुआ है, यहाँ पे 10.84 यानी कि लगभग 11 डॉलर तक मेरी ये एक दिन की earning आ चुकी है। बट उसके लिए काफ़ी सारी चीज़ें इसमें होती हैं, ठीक है, इंक्रीज़ करने के लिए सीपीसी और ये जो आरपीएम है वो बहुत सारी चीज़ें इस पर डिपेंड करती हैं गाइस, वो मैं अभी इसमें करंटली वर्क कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 10.84 मेरी 2 तारीख को आई है earning, उसके बाद 7.45 आई है, ठीक है, 3.16, इसके बाद मेरी 5.26 आई है। अब पीछे की बात करूँ तो 6.08, ठीक है, 7.95, 8, 7, 6, 11, 11 डॉलर तक मेरे लगभग आए हैं गाइस, ठीक है। और ये जो मेरी earning है ऑलमोस्ट ये मेरी विद इन थर्टी डेज़ की है, ठीक है। और अब मैं बात करता हूँ कि इसमें ये देखिए मेरी website है हाई रेटेड गबरू डॉट कॉम, ठीक है। ये यहाँ पे चलते हैं होम पेज पे, मैं आपको शो कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखिए media.net के जो एड्स हैं ये लगे हुए हैं, ये media.net के ही एड्स हैं, ठीक है। तो इसमें मुझे कितना टाइम लगा, देखिए जो मेरा जो डोमेन है, मैं इसकी एज भी दिखा देता हूँ कि कितना कितनी पुरानी website हो गई है। ये देखिए टू इयर्स ट्वेंटी थ्री डेज़, यानी कि तीसरा साल अभी इसको चल रहा है गाइस, ठीक है। और इस, इस website पे मैंने बहुत मेहनत की है गाइस, ठीक है। मैंने सात के सात हफ्ते में सात के सात दिन इस पे मैंने काम किया है, ठीक है। नौ से दस घंटे मैं अभी भी इसमें काम कर रहा हूँ। और मुझे इसका जो अप्रूवल था media.net का जो अप्रूवल मुझे मिला है, ये देखिए मैं अभी ओपन कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दिखा लेता हूँ। देखिए जैसे कि मैंने ये सिंगल आर्टिकल मैंने ओपन किया, ठीक है, और अभी देखिए अब ये लोड हो रहे हैं। देखिए ये जो एड्स हैं ये media.net के लगे हुए हैं और देखिए ये मेरे एम जी I D के एड्स हैं, ये भी काफ़ी अच्छे एड्स हैं। इनकी भी मैं earning आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि मुझे इससे कितनी earning अभी मिल रही है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे बीच में भी मैंने ऐड लगाए हुए हैं, इन आर्टिकल एड्स हैं ये। तो इनको ये जो एड्स मेरे अप्रूव हुए थे गाइस, लगभग छः सात महीने हो गए हैं जब मैंने media.net से अप्रूवल लिया था, ठीक है। और मुझे स्टार्टिंग में बिल्कुल भी earning नहीं मिली थी, ठीक है। मुझे महीने में कभी पॉइंट टेन, कभी पॉइंट जीरो सिक्स, कभी पॉइंट फिफ्टीन डॉलर्स मुझे आते थे, बट मैं इससे सेटिस्फाई नहीं था, तो बीच में मैंने ये एड्स अपनी website से रिमूव कर दिए, हटा दिए थे। फिर कुछ दिन बाद मुझे लगा कि चलो प्रैक्टिकल करते हैं, ठीक है, तो मैंने ये एड्स दोबारा से मैंने लगा दिए, तो फिर भी वही रेस्पॉन्स था। मुझे तीन से चार महीने के अंदर लगभग छः से सात डॉलर मेरी, मेरे अकाउंट में आए थे, ठीक है। बट मैंने होप नहीं छोड़ी और मैं काम इस पर कॉन्टीन्यूसली करता रहा गाइस। उसके बाद मुझे अब इस महीने से जो रिस्पॉन्स है वो मिलना शुरू हुआ है और आप यहाँ पे प्रैक्टिकली देख भी सकते हैं। तो गाइस मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ होप ना छोड़िए, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे लाइव इंप्रेशंस जो हैं मेरे वो 397 है, ठीक है। तो यही आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप digital marketing में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, online marketing में, और आप अपनी website से अच्छा खासा earning करना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है, काफ़ी वेट करना पड़ेगा, काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। बट अगर आपकी ये जो मेहनत है एक बार सही वे में जा रही है और आप एक लेवल तक पहुंच जाते हैं, आप लगभग दो साल तक, एक डेढ़ साल, दो साल तक आप कॉन्टीन्यूसली वर्क करते हैं अच्छे से, अपनी website को अच्छे से मैनेज करते हैं, उसमें अच्छा कंटेंट आप डालते हैं, ठीक है, और आप बहुत सारी चीज़ें इसमें स्टेप बाय स्टेप आप करते हैं जो कि digital marketing में आती हैं, तो आपको डेफिनेटली एक ना एक दिन आपको earning ज़रूर मिलती है गाइस, ठीक है। बट इसके लिए आपको लगातार एफर्ट्स करना है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे आप कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक शेयर करना भी ना भूलिए। साथ ही साथ आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE भी कर सकते हैं ताकि जो नेक्स्ट वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलूंगा एक नई जानकारी, एक नई इन्फॉर्मेशन, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए गाइस, धन्यवाद।